Welcome to online Guruji classes. आज के इस लेक्चर पे हम लोग सीखेंगे how to learn English vocabulary. जैसा कि आप सब लोग अलग अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशंस कर रहे हैं, बहुत सारे लोग ग्रुप्स पे हैं जो SSC, CGL, CPO, CHSL की प्रिपरेशन कर रहे हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो CDS exams की प्रिपरेशन कर रहे हैं, NDA exams की प्रिपरेशन कर रहे हैं, MBA exams के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, या bank PO, bank clerical exams के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, चाहे वो Railway का हो या कहीं का भी कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स अगर आप लिख रहे हैं तो उस पे इंग्लिश vocabulary बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्लियर? एसएससी मेंस पे आप लोगों ने देखा होगा, आप लोगों के vocabulary के काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्लियर? इवन bank PO पे भी आप लोगों के इंग्लिश के सेक्शन पे, पैसेज पे आप लोगों के vocabulary पूछी जाती है। ठीक है, दो दो चार पाँच पाँच छः तो vocabulary के ही क्वेश्चंस होते हैं और इतने ही कट ऑफ आप लोगों के जाते हैं। ठीक है, और इंग्लिश के vocabulary में जब तक अच्छा कमांड नहीं होगा तो तब तक पैसेज को भी पढ़ने में उतनी क्लैरिटी नहीं बन पाएगी। क्लियर? क्योंकि जब तक आप लोगों को वर्ड का मीनिंग ही नहीं पता है तब तक कैसे क्लैरिटी बन पाएगी, है ना? तो इंग्लिश को अच्छा बनाने के लिए, ठीक है, जिन लोगों की भी इंग्लिश पे उतनी अच्छी कमांड नहीं है उन लोगों के लिए तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप लोग अपने ग्रामर और vocabulary के सेक्शन को इतना स्ट्रांग कर लो कि आपको इंग्लिश अगर आप लोगों की इतनी अच्छी नहीं है तब भी आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो। क्लियर? ओके, जिन लोगों ने अभी तक मेरे फेसबुक के ग्रुप ऑनलाइन गुरुजी को ज्वाइन नहीं किया है उन लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग मेरे फेसबुक के ग्रुप ऑनलाइन गुरुजी को ज्वाइन कर लीजिए। बाकी मेरे यूट्यूब के चैनल ऑनलाइन गुरुजी को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। बेटर ऑप्शन यही है आप लोगों के लिए कि आप लोग फेसबुक ग्रुप के थ्रू मेरे से कनेक्टेड रहिए। क्लियर? फेसबुक बुक पे, फेसबुक ग्रुप पे डेली टाइम टेबल्स आप लोगों के अपलोड होते हैं और बहुत ही जल्दी मैं आप लोगों का वीकली और मंथली टाइम टेबल भी आप लोगों को बता दिया करूंगा, ताकि आप लोग भी अपनी प्रिपरेशन को उसी हिसाब से एडजस्ट कर पाए। क्लियर? ओके, ठीक है। अब vocabulary की अगर मैं बात करूं तो आप लोगों को vocabulary पे मैंने डेमो लेक्चर्स बनाए हुए हैं। Vocabulary 1 से लेकर vocabulary 7 या 8 पार्ट है टोटल उस पे, जिस पे मैंने आप लोगों को दिखाया था कि निमोनिक्स की मदद से आप लोग कितने इजीली किसी भी वर्ड को याद रख सकते हैं। क्लियर? I guess मैंने अपने किसी लेक्चर पे ये बात भी आप लोगों को बताई थी कि आप लोग कार्ड बनाकर, ठीक है, उस कार्ड के थ्रू भी कैसे vocabulary को इजीली याद रख सकते हैं। क्लियर? तो आज के लेक्चर पे मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों ने करना क्या है, कैसे आप लोगों ने वर्ड्स को याद रखना है, ठीक है। और इस, इस अप्रोच जो मैं आप लोगों को आज बताने जा रहा हूं, इससे क्या होगा कि आप लोगों को ज़्यादातर अब लोग टाइम टेबल बनाते हैं तो देखते हूं मैं उन वो लोग vocabulary के लिए एक घंटा या दो घंटा लग देते हैं। इंग्लिश, इंग्लिश पढ़ने की बारी आई तो वो क्या करते हैं, इंग्लिश पे vocabulary उठाते हैं और vocabulary पढ़ना शुरू करते हैं बस। मतलब अगर आप लोग मैथ्स को च-, अ, तीन घंटे दे रहे हो, रीजनिंग को तीन घंटे दे रहे हो, इंग्लिश को तीन घंटे दे रहे हो, तो लोग क्या करते हैं, उन तीन घंटे में से दो घंटे तो आप लोग vocabulary पे निकाल देते हो, बचा एक घंटा, उस एक घंटे पे आप लोग ग्रामर कर लेते हो, ठीक है ना। तो रीडिंग का कोई, कोई, अ, इंपॉर्टेंस ही नहीं देता है। क्लियर? ऐसा नहीं करना आप लोगों ने, ठीक है। vocabulary तो आप लोगों ने अपने दिन का vocabulary के लिए सिर्फ दस मिनट यूटिलाइज करना है। क्लियर? सिर्फ दस मिनट पे आप लोग इजीली vocabulary के इतने ऐप्स आते हैं आप लोगों के मोबाइल पे है हमेशा vocabulary आपके साथ, आप लोगों ने दस मिनट अप, अपने दिन का देना है vocabulary के लिए, ठीक है। अब आप लोगों ने करना क्या है, मैंने आप लोगों के साथ पहले भी ये अप्रोच शेयर किया था किसी एक वीडियो में, मैं यहाँ आप लोगों को आज थोड़ा बताऊंगा कि आप लोगों ने कैसे अपने दिन का दस मिनट देना है और आप लोग देखोगे कि चार से पांच महीने में आप लोगों की vocabulary इतनी स्ट्रांग हो जाएगी कि आप कोई जब न्यूज़पेपर उठा के पढ़ोगे ना तो उस पर कोई भी ऐसे वर्ड्स नहीं मिलेंगे जो आपको ना आते हो। क्लियर? अगर किसी, किसी ने किसी की vocabulary लगभग, अ, अ, दो से ढाई हजार वर्ड के बीच की हो जाए ना, तो उसे लगभग सारे वर्ड्स आने लगते हैं जो कि जनरली यूज होते हैं और जनरली आपके एग्जाम्स पे पूछे जाते हैं। क्लियर? चलो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कैसे आप लोगों ने करना है। सबसे पहले तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया था पहले भी कि आप लोगों ने क्या करना है, कार्ड्स बनाने। कार्ड्स कैसे बनाने, देखो मैंने आज आप लोगों के लिए कार्ड्स भी बना रखे हैं। ये इस टाइप के कार्ड्स आप लोगों ने कट कर लेने हैं। क्लियर? कहाँ से कट करने हैं? अगर आप लोग स्टेशनरी की दुकान पे जाओगे ना तो उससे चार्ट पेपर अगर आप लोग मांगोगे, ठीक है, ये तो मैंने ए फोर शीट का कार्ड दिया है इसलिए ये बहुत ही दुबला पतला सा बेचारा, ठीक है, फट जाएगा कभी भी। क्लियर? आप लोगों ने जो स्टेशनरी की दुकान पे जाना है और उससे चार्ट पेपर्स लेने हैं, ठीक है, और उसे बोलना कि जो मोटे वाला चार्ट पेपर होता है वो दे दो। I guess hopefully दस रुपए का आता है वो चार्ट पेपर, ठीक है। आप लोगों ने उस चार्ट पेपर की कटिंग करनी है ताकि आप लोगों के पास जो कार्ड आप लोगों के बने वो थोड़े सॉलिड हो, कि आप लोग उसे जेब में रखो या डेली उस कार्ड को आप लोग पढ़ रहे हो तो वो कार्ड फट ना जाए, ठीक है ना। क्लियर? अब कार्ड को बनाना कैसे है, देखो कार्ड को आप लोगों ने ऐसे बनाना है और उस कार्ड के साथ कैसे आप लोगों ने पढ़ाई करनी है वो डिस्कस करते हैं। क्लियर? देखो ये आप लोगों का कार्ड हो गया। कार्ड के टॉप में आप लोग लिखना डे वन, क्लियर? और साथ में डेट डाल देना। डेट कितनी है, जैसे जैसे मान लो आप कल से ये चीज स्टार्ट कर रहे हो तो मैंने लिख दिया fourth of Jan. Clear? Day one लिख दिया और फोर्थ ऑफ जैन लिख दिया। क्लियर? अच्छा, ओके। अब क्या करोगे आप लोग, एक दिन में ज्यादा नहीं, सिर्फ आप लोगों ने दस वर्ड्स याद रखने हैं। क्लियर? ज्यादा वर्ड्स याद रखने के दस से स्टार्ट करना। अगर आप लोग देखो दस के साथ आप लोग कंफर्टेबल हो, बहुत ही कंफर्टेबल हो, तो आप लोग उसे पंद्रह तक कर सकते हो, ठीक है। बट पंद्रह से ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। क्लियर? एक साथ ये ऐसी चीज है जो धीरे धीरे करके इंप्रूव होंगे। क्लियर? अगर आप लोग चाहोगे एक ही दिन में पाँच सौ vocabulary याद कर दूं तो उससे फायदा नहीं होगा, वो लॉन्ग टर्म पे आप लोगों के साथ नहीं चलेगा। क्यों? इंग्लिश के vocabulary ये ऐसी चीज है जो आप लोगों को एग्जाम्स में तो मदद करेगी, साथ में आपको थ्रू आउट आपके लाइफ के साथ भी ये आप लोगों को हर जगह हेल्प करेगी। क्लियर? तो डे वन हो गया, ठीक है। इस पे मान लो मैंने दस वर्ड्स लिख लेने हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने वर्ड्स लिख लिए one two three four so on, five six seven eight and so on करके मैंने यहाँ पे टोटल टेन वर्ड्स लिख लिए। क्लियर? यहाँ तक मैंने क्या कर लिए, टेन वर्ड्स लिख लिए पूरे, वन से लेकर टेन वर्ड्स तक इस कार्ड पे लिख लिए, ठीक है। अब क्या करोगे आप लोग, इनके मीनिंग्स आप लोग यहाँ पर नहीं लिखोगे, ठीक है। इसके मीनिंग्स मैंने कहाँ पर लिखने, इसके मीनिंग्स आप लोगों ने इस कार्ड के अपोजिट पे। क्लियर? डे वन है और यहाँ पर क्या होगा आप लोगों का मीनिंग है। क्लियर? फर्स्ट का मीनिंग क्या है, आप लोग इसे इंग्लिश पे लिख सकते हैं, हिंदी पे लिख सकते हैं, जैसे आप लोगों को याद करने का मन हो, ठीक है। उसके अगर कोई सिनोनिम्स वर्ड मिलते हैं वो लिख सकते हो आप लोग, ठीक है। इस तरीके से जिस जिस भी लैंग्वेज पे आप लोग कंफर्टेबल हो, अगर आप हिंदी पे कंफर्टेबल हो तो पीछे हिंदी पे लिखो, इंग्लिश पे कंफर्टेबल हो तो इंग्लिश पे लिखो। क्लियर? इस तरीके से मॉर्निंग पे जैसे ही उठते हो वैसे अपना एक कार्ड आप लोगों ने तैयार कर लेना है। क्लियर? जैसे मैंने ये कार्ड मान लो अपने लिए एक कार्ड तैयार कर लिया, वैसे ही आप लोगों ने अपने लिए एक कार्ड ऐसे तैयार कर लेना है। क्लियर? अब उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आप लोगों को इस कार्ड तैयार करने में, ठीक है, कोई भी आप लोग vocabulary, जैसे बैरन की book, Barron three three thousand five hundred word you must know मैंने बोला है आप लोगों को, पैरामाउंट की vocabulary के लिए बोला है, आप लोगों को कोई भी एक बुक स्टार्ट करनी है पहले। क्लियर? ठीक है। उसके बाद दस वर्ड आप लोगों ने उससे लिख लेने हैं और उसके मतलब पीछे लिख लेने हैं। क्लियर? ऑक्सफोर्ड के डिक्शनरी से उसके मतलब देख लो, जिन्हें हिंदी में चाहिए वो Hindi to English to Hindi वाली जो ऑक्सफोर्ड की डिक्शनरी है वो ले लो, या अब तो आप लोग गूगल में उसी टाइम पे सर्च करके उसका हिंदी पे मतलब भी देख सकते हो। ठीक है, तो जिस हिसाब से भी आप लोग कंफर्टेबल हो उस हिसाब से यहाँ पर पहले वर्ड लिख लिया और उसके मीनिंग आप लोगों ने पीछे लिख लिए। क्लियर? अब करना क्या है आप लोगों ने, जैसे आप लोगों ने सबसे पहले उठ के सुबह मॉर्निंग पे ही ये काम कर लिया, कार्ड बना लिया अपना। ठीक है, तो जैसे मैंने टाइम टेबल अप्रोच पे भी बताया था, सुबह ऐसे काम करना है कि जिसपे थोड़ा इंटरेस्ट बने रहे और उससे आप लोगों की नींद भी चले जाए। ठीक है, तो स्टार्टिंग के 15 मिनट्स, 10 से 15 मिनट्स का ज़्यादा से ज़्यादा ये टाइम होगा। क्लियर? अब आप लोगों ने ये कार्ड बना लिया। अच्छा, आपके पास ये कार्ड बन गया ना, अब आपने इस कार्ड को यूज करना है जब तक आप सोते नहीं हो रात को। क्लियर? क्या करना है, मान लो आप कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हो या आप लोग कोई जॉब में हो या आप लोग कोई भी काम करते हो, आप लोगों ने इस कार्ड को डेली अपने साथ जहां भी आप जा रहे हो, चाहे आप मॉर्निंग मॉर्निंग वॉक पे जा रहे हो, चाहे आप जिम पे जा रहे हो, चाहे आप किसी रेस्टोरेंट पे जा रहे हो या अपने ऑफिस पे जा रहे हो या कॉलेज में जा रहे हो, हमेशा ये कार्ड आपके जेब में रहना चाहिए। क्लियर? जिस तरीके से आपका हमारा मोबाइल फोन रहता है ना twenty four into seven into three six five हमारे पास, उसी हिसाब से ये कार्ड आपके पास ट्वेंटी फोर आवर्स रहना चाहिए। क्लियर? ठीक है, मतलब हमेशा आपके पास उस दिन का कार्ड आपके पास रहना चाहिए हर टाइम। क्लियर? हर टाइम। ठीक है, आप लोग ब्रेकफास्ट कर रहे हो उस टाइम भी आपके पास ये कार्ड हो, आप कार्ड को बगल में रखो, आपने ब्रेकफास्ट करा, आप लोग एक बार वो वर्ड देखो और पीछे से उसका मीनिंग देख लो। क्लियर? उसके बाद आप लोग कॉलेज जा रहे हो या आप लोग किसी इंस्टीट्यूट पे पढ़ रहे हो तो अपने इंस्टीट्यूट पढ़ने के लिए जा रहे हो या कुछ भी काम कर रहे हो, मान लो आप ट्रैवल कर रहे हो, ठीक है, ट्रैवल कर रहे हो, आप बस पे हो, आप कार्ड निकालो, अपना कार्ड देखो। ठीक है, इंस्टेड ऑफ कि आप लोग व्हाट्सएप पे या फेसबुक यूज करो ट्रैवल के टाइम पे, आप लोग अपना कार्ड यूज करो। ठीक है, व्हाट्सएप फेसबुक यूज करो, उस पर कोई इशू नहीं है, बट आप लोग अगर आधे घंटे का आप लोगों का ट्रैवल टाइम है, उस ट्रैवल टाइम पे आप लोग 10 मिनट ये कार्ड यूज कर सकते हो। क्लियर? ठीक है ना? तो इस कार्ड को आप लोगों ने दिन भर यूज करना है। क्लियर? दिन भर। मैं बोलता हूँ जितने टाइम आप लोग अपना मोबाइल फोन अपने जेब से निकालते हो ना, उतने टाइम इस कार्ड को भी अपने साथ अपने जेब से निकालो और इसे एक बार रीड करो और मीनिंग को रीड करो। क्लियर? ओके, अब क्या होगा, आप लोगों के साथ दिन भर ये कार्ड रहेगा, ठीक है, आप लोगों की परछाई की तरह आपके साथ ये कार्ड रहेगा। तो आप लोग देखोगे कि रात तक आने तक आप लोगों को सारे वर्ड और उसके मीनिंग याद होंगे। और इस वर्ड और मीनिंग को याद करने के लिए आप लोगों ने अपने डेली शेड्यूल से कुछ एक्स्ट्रा टाइम नहीं दिया, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों ने क्या करा, जो टाइम आप लोगों का वेस्ट हो रहा था आप लोगों ने अपने उस टाइम को भी यूटिलाइज कर लिया vocabulary को याद करने में, ठीक है। और जो एक vocabulary याद करना एक बहुत ही बोरिंग सा काम लगता है, क्लियर, सीरियसली लगता है, मतलब, अ, बैठ के रटना इज समथिंग वेरी बोरिंग। तो क्या हुआ, आप लोगों को वो बोरिंग काम भी नहीं करना पड़ा, दिन, दिन डेली रूटीन्स आप लोगों के चलते रहे और आप लोगों का कार्ड भी याद होता रहा, क्लियर। ओके, अब इसके बाद क्या करना है, आप लोगों ने यहाँ पर वर्ड्स लिखे हैं, पीछे उसके मीनिंग लिखे हैं आप लोगों ने साथ ही साथ में ना, अब इस कार्ड को, जैसे डे वन का कार्ड है ना, अब डे वन का कार्ड आपने उस दिन यूज करा, उसके बाद पता चला आपने कभी इसे यूज ही नहीं किया, ठीक है, डे वन पे यूज किया, ठीक है, उस दिन देखा था, बट उसके बाद आप लोगों ने कार्ड देखा ही नहीं, तो क्या होगा, अल्टीमेट यह होगा कि आप लोग कुछ दिन बाद जितना आप लोगों ने पढ़ा था आप लोग सब भूल जाओगे, क्लियर। तो आप लोगों ने अपने कार्ड के साथ उसका टाइम टेबल भी बनाना है, क्लियर, कि ये, ये जो मेरा कार्ड है ये किस किस दिन यूज होना है, क्लियर। अब डे वन का कार्ड है, इसके साथ आप लोगों ने जैसे यहाँ पर वर्ड लिखे हैं ना, आपके पास यहाँ पर बहुत स्पेस बचा हुआ होता है, क्लियर, क्योंकि वर्ड्स तो छोटे-छोटे होते हैं, आपके पास काफी स्पेस होता है, क्लियर। तो आप लोगों ने क्या करना है, सी मैं बताता हूँ, क्लियर। कार्ड के बगल में ही इसका आप लोगों ने क्या करना है, इसका आप लोगों ने अपने पास इसका टाइम टेबल भी रखना है कि भाई ये कार्ड मैंने आज तो पढ़ा है, बट इसके बाद ये कार्ड किस किस दिन पे यूज होगा, क्लियर। जैसे फोर्थ ऑफ जनवरी का ये कार्ड था, तो आप लोगों ने आप फोर्थ ऑफ जनवरी पे इसे दिन भर अपने पास रखा, दिन भर आपने इस कार्ड को फुली यूटिलाइज करा, क्लियर। उसके बाद आप लोग क्या करोगे, फिफ्थ और सिक्स्थ को आप लोगों को इसे यूटिलाइज करने की जरूरत नहीं है, आप लोग इसे थ्री डेज बाद सेवेंथ ऑफ जनवरी को इस कार्ड को आप लोगों ने दोबारा उठाना है, क्लियर। आप लोग इस पे लिख के छोड़ दोगे सेवेंथ ऑफ जनवरी, जनवरी, और सुबह जब आप लोग कार्ड पिक करते हो ना, तो आप लोग जब जैसे सेवेंथ ऑफ जनवरी को आपका कौन सा डे होगा, आप लोगों का first day, second, third, fourth day होगा। तो फोर्थ, चार कार्ड बन गए होंगे आपके पास, ठीक है। तो सेवेंथ ऑफ जनवरी को आपके पास अब दो कार्ड रहेंगे, क्लियर। एक तो डे वन का कार्ड रहेगा और एक डे फोर्थ का जो सेवेंथ जनवरी का कार्ड रहेगा, ठीक है। अब सेवेंथ जनवरी का कार्ड आपके पास दिन भर रहेगा बस, बट इस कार्ड को आप लोगों ने डे वन के कार्ड को उस दिन रिवाइज करना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सेवन जनवरी आप लोगों ने लिखा है, क्लियर। अब सेवन जनवरी को जब आप लोग इसे रिवाइज करोगे, क्लियर, दस वर्ड आप लोग यहाँ से देखोगे, उसके मीनिंग्स नहीं देखना। अब आप लोगों ने देखना है वर्ड, वन वर्ड का, फर्स्ट वर्ड का मीनिंग आप लोगों को पता है, ठीक है, सेकंड का पता है, ठीक है, थर्ड का पता है, ठीक है, फोर्थ का आप लोगों को स्ट्राइक नहीं हुआ मान लो, फिफ्थ का हो गया, सिक्स्थ का हो गया, सेवेंथ का हो गया, एट्थ का नहीं हुआ, फोर्थ और एट्थ का नहीं हुआ और टेंथ का भी हो गया। तो आप लोग सेवन जनवरी के पे यहाँ पर क्या लिखोगे, फोर और टेन, क्लियर। इसका मतलब यह है कि सेवेंथ जनवरी को आप लोगों को चौथा, दसवां, सॉरी यहाँ पे आठवां बोला था, यहाँ पे दसवां हो गया, चौथा और दसवां वर्ड आप लोगों को याद नहीं था, क्लियर। सेवन जनवरी का हो गया, तीन दिन बाद। अब इसके बाद आप लोग इस कार्ड को देखोगे सात दिन बाद, मतलब आप, आप लोग इसे देखोगे फोर्टीन्थ जैन को, क्लियर। फोर्टीन्थ जैन को अब आप लोग इस कार्ड को देखोगे, ठीक है। आप लोगों ने दोबारा इस कार्ड को देखा और इस बार आप लोगों ने देखा कि आप लोगों का क्या हुआ, आप लोगों को दो वर्ड्स में प्रॉब्लम हो गई आज, फिफ्थ पे और टेंथ पे, बट आप लोगों ने देखा कि आप लोगों को फोर्थ वाला तो याद रह गया, क्लियर। उसके बाद देखो पहला वाला प्लस थ्री डेज के बाद, दूसरा वाला प्लस सेवन डेज के बाद इस पे, तीसरा वाला भी प्लस सेवन डेज के बाद, मतलब अब आप ट्वेंटी फर्स्ट जैन को देखोगे, ठीक है। जिन दो वर्ड्स पे आप लोगों को प्रॉब्लम होगी उन दो वर्ड्स के सीरियल नंबर यहां पर लिख लोगे, ठीक है। उसे थोड़ा ज्यादा एम्फसाइज करना है, क्लियर, कि मुझे ये दो वर्ड नहीं आए, क्यों नहीं आए, एक दो बार देख लिया उसे, ठीक है, बाकी तो आपको याद थे तो वो तो वेल एंड गुड है, क्लियर। उसके बाद अच्छा, उसके बाद फिर दोबारा टेन डेज बाद देख लेना, क्लियर। उसके बाद आप लोग इसे, अच्छा मान लो टेंथ डे जब हम आगे थर्टी फर्स्ट जैन पे, उस दिन क्या हुआ, आप लोगों को ये सारा कार्ड याद था, तो आप लोग यहाँ पर एक कंप्लीट राइट मार देना कि थर्टी फर्स्ट को जब आप लोग आए रिवाइज करने दस दिन और बाद, तो उस दिन पे आप लोगों को ये पूरा कार्ड याद था, क्लियर। तो अब जब आप लोगों को एक बार कार्ड पूरा याद हो जाए, रिवीजन पे आप लोगों का पूरा राइट हो जाता है, तो उसके बाद आप लोग अपने कार्ड को सी मिनिमम थ्री सेवन सेवन और टेन तो करना ही है, ठीक है। टेन पे आके अगर आप लोगों को कार्ड पूरा याद हो जाता है ना, तो आप उस कार्ड को अब आप रिपीट करोगे ट्वेंटी फाइव डेज पे, फिर उसके बाद और 25 डेज में, और उसके बाद और 25 डेज बाद, मतलब यहाँ पर रिवाइज करा, यहाँ पर रिवाइज करा, यहाँ पर रिवाइज करा। क्लियर? तो इन इस दिन तक जब तक आप लोग यहाँ पर आओगे ना, 25 और डेज के बाद यहाँ तक आओगे, तो आप लोग देखोगे कि आप लोगों की vocabulary काफी स्ट्रांग हो चुकी होगी। यहाँ तक पहुँचने तक ही आप लोगों को लगभग हजार से ऊपर वर्ड्स याद हो गए होंगे। ठीक है, क्लियर? ठीक है, तो इस तरीके से अगर आप लोग देखो, टाइम वेस्ट नहीं करना, आपको 10 मिनट के अंदर ये काम करना है, पूरा वर्ड्स लिखना है और उसके मीनिंग्स उसके पीछे लिख लेने हैं, साइड पे ये बना देना है, दिन भर इसे यूज करना है और उसके बाद जब क्लोज होने वाला है तो इस पे आप लोग डेट डाल दोगे सेवेंथ ऑफ जनवरी, और मतलब कि मुझे अब सेवेंथ ऑफ जनवरी को इसे देखना है। क्लियर? जिस दिन सेवेंथ ऑफ जनवरी होगा, कार्ड तो पूरे ही देखने हैं शुरू से, सेवेंथ ऑफ जनवरी आया तो आप लोगों ने इस कार्ड को उस दिन रिवाइज कर लिया, रिवाइज करा, ठीक है, या अपने पास रख लिया उस दिन, इसे भी रख लिया, दो कार्ड रख लिए उस दिन, देखा इन दो वर्ड्स पे प्रॉब्लम थी उन्हें लिख लिया साइड पे, ठीक है, और उन दो वर्ड पे एम्फेसाइज करा। फिर इसे सेवेंथ के बाद अब कब देखना है, फोर्टीन्थ जैन को इसे देखना है, ठीक है, फिर फोर्टीन के बाद ट्वेंटी फर्स्ट को, फिर थर्टी फर्स्ट को, फिर उसके बाद जहाँ पर एक राइट आ जाता है टेंथ तक लगभग आप लोग देखोगे कि आपको हमेशा सारे वर्ड्स याद रहने लग जाएँगे। जहाँ पर सारे वर्ड्स याद रहने लग गए उसके बाद आप लोग हर ट्वेंटी फाइव डेज के बाद इस कार्ड को देखना। क्लियर? इससे क्या होगा, आप लोगों को vocabulary याद करने में बिल्कुल भी बर्डन नहीं होगा। आप लोग देखोगे कि इजीली आप लोगों को बिना कोई एक्स्ट्रा टाइम दिए vocabulary याद होने लगेगी, जो एक बहुत ही बोरिंग सा काम था vocabulary याद करना। क्यों? क्योंकि इस पे आप लोगों को बैठ के उसे रटना पड़ता है, ठीक है, इसलिए वो बोरिंग लगता है, इंटरेस्टिंग लगता नहीं है बिल्कुल भी। तो आप लोग देखोगे कि ये जो बोरिंग सा काम था, आप इस बोरिंग से काम से इजीली बच सकते हो, ठीक है, डेली आप लोग अगर अपना कार्ड अगर मेंटेन करते हो, ठीक है, ये सबसे बेस्ट तरीका है vocabulary को याद रखने का। और इससे क्या होगा, आप लोगों की vocabulary धीरे-धीरे स्ट्रांग होती जाएगी और लगभग छह महीने तक अगर आप लोग ऐसा करते हो, डेली आप लोग बनाते हो, तो लगभग आप लोगों को 2000 के आसपास अच्छे वर्ड्स याद हो जाएँगे, जो कि एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों के इंपॉर्टेंट है। अगर 2000 वर्ड एक बार याद हो गए ना आप लोगों को, उसके बाद आप लोग एग्जाम्स के जरा antonyms, synonyms, one word substitution वाले क्वेश्चंस देखना जरा, ठीक है, आप लोगों को वो सारे क्वेश्चंस आते होंगे पहले से।
क्लियर? तो इस पे आप लोगों को मेहनत करने की कोई जरूरत नहीं पड़ी। आप लोग अपने बिजी शेड्यूल से आप लोग अगर 10 मिनट भी देते हो vocabulary के लिए तो इंग्लिश का एक मेजर सेक्शन आप लोग कवर कर रहे हो, ठीक है, और ये आपको बहुत मदद करेगा। क्लियर? इंग्लिश पे है क्या? Vocabulary है, ग्रामर है और रीडिंग है। क्लियर? रीडिंग तो न्यूज़पेपर तो पढ़ना ही है जीके वीके के लिए, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे अगर आप लोगों के पास तीन घंटे आप लोगों ने इंग्लिश को दिए थे और आप लोग ये काम दस मिनट में कर लेते हो, पंद्रह मिनट में कर लेते हो, तो आपके पास two hours forty five minutes रह जाते हैं किसके लिए? आप लोगों के लिए, रीडिंग के लिए और ग्रामर के लिए। अगर उसमें आप लोग एक घंटा ग्रामर करते हो और आप लोग डेढ़ घंटा रीडिंग करते हो, न्यूज़पेपर पढ़ते हो, तो उसके आपको क्या फायदा होगा? आप लोगों को करंट अफेयर्स भी अच्छा होगा, आपकी राइटिंग स्किल्स पे भी इंप्रूवमेंट होगा, आपकी रीडिंग स्किल्स पे भी इंप्रूवमेंट होगा, आपकी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन को, पैसेज को समझ के उस पैसेज को का इन्फ्रेंस निकालने पे आप लोगों को कंफर्टेबल रहोगे आप लोग, ठीक है। क्लियर? इससे क्या होगा, आप लोगों की इंग्लिश पे धीरे-धीरे इंप्रूवमेंट आना शुरू होगा, ठीक है। मैथ्स, इंग्लिश क्या है, मैथ्स की तरह नहीं है। मैथ्स और रीजनिंग बिल्कुल अलग है, इंग्लिश का पढ़ने का तरीका बिल्कुल अलग है। क्लियर? आप लोग ऐसे प्रैक्टिस कीजिए जैसे मैं आप लोगों को बता रहा हूं। आप लोगों को एक दिन पे नहीं दिखेगा रिजल्ट, बट आप लोग सिक्स मंथ तक ऐसे करो तो आप लोग देखोगे कि आप लोगों का vocabulary इंप्रूव हो रहा है, ठीक है। ग्रामर तो मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं, आप लोग ग्रामर की थ्योरी वहां से करो, प्रैक्टिस करो ग्रामर को एक घंटा, आप लोग देखोगे ग्रामर भी इंप्रूव हो रहा है, ठीक है। आप लोग डेली डेढ़ घंटा रीडिंग कर रहे हो तो आपकी रीडिंग स्किल्स इंप्रूव होंगी, ठीक है। रीड करते, रीड करने से आप लोगों का जनरल नॉलेज पे आप लोगों को फायदा होगा। रीड करोगे आप लोग, आप लोगों को वहां से भी vocabulary में इंप्रूवमेंट होगा। क्यों? जब डेढ़ घंटे तक रीड करोगे ना तो दो तीन वर्ड तो ऑटोमेटिकली आपको तब भी याद होने लग जाएंगे। क्लियर? ओके। और, और बस इस, इस तरीके से, ठीक है। आप लोग चाहे तो जैसे डे वन है ना, इस पे आप लोग, अ, प्रोवर्ब्स भी चला सकते हैं आपका, ठीक है। जैसे डे वन हो गया, क्लियर, इस पे आप लोगों ने दस वर्ड लिख लिए और, अ, चार प्रोवर्ब्स लिख लिए, क्लियर। तो ऐसे सौ दिन पे कितने हो जाएंगे, चार सौ प्रोवर्ब्स हो जाएंगे। छह महीने में सोचो कितने प्रोवर्ब्स हो जाएंगे आपके पास, क्लियर। सात सौ बीस प्रोवर्ब्स आप लोगों को याद हो जाएंगे। और एक बार सात सौ बीस प्रोवर्ब्स याद हो गए ना, तो जो, अ, ssc cgl में प्रोवर्ब्स वाले या इडियम्स एंड फ्रेजेस जो भी होते हैं क्वेश्चंस, उन क्वेश्चंस को करने में आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। क्यों? सात सौ बीस करने के बाद तो ऑटोमेटिकली दिमाग को पता चलने लग जाता है कि यार ये प्रोवर्ब है तो इसका मतलब यही निकलेगा। क्लियर? तो वो दस, दस बारह क्वेश्चंस आप लोगों के वो होते हैं, वो आप लोग इजीली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, विदाउट पेइंग extra time, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग अपना बहुत प्रीशियस टाइम जो आप अपने vocabulary पे वेस्ट कर रहे हो उसे आप लोग अपने इंग्लिश को इम्प्रूव करने में यूज कर सकते हो। जिन लोगों की इंग्लिश वीक है उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग ऐसा ही करें, तभी आप लोगों के इंग्लिश में इम्प्रूवमेंट आएगा। और इंग्लिश पे इम्प्रूवमेंट आप लोगों के मैथ्स की तरह ये नहीं है कि टॉपिक करा और 200 क्वेश्चन कर दिए तो मैथ्स का टॉपिक क्लियर हो गया। इंग्लिश का सिलेबस ही नहीं है, बहुत ही मतलब बहुत ही बड़ा सिलेबस है उन सिलेबस में। बट आप लोग देखोगे कि सिक्स मंथ तक आप लोग डेली अपना रूटीन रखते हो, तीन घंटा इंग्लिश को देते हो, तो आप लोगों के इंग्लिश पे सुपर इंप्रूवमेंट आप लोग देखोगे। क्लियर? और आप लोग देखोगे आप लोग इजीली अपने कट ऑफ को क्लियर कर पाओगे। कट ऑफ को क्लियर करने के साथ ही साथ आप लोग अच्छे मार्क्स भी इंग्लिश पे स्कोर करना स्टार्ट कर दोगे। क्यों? क्योंकि आपकी ग्रामर अच्छी है, आपकी vocabulary अच्छी है, आपकी रीडिंग स्किल्स अच्छी है। अगर तीनों स्किल्स आप लोगों की अच्छी है, आप लोगों ने इस पे प्रैक्टिस करा है, तो आप लोगों को प्रॉब्लम आने का मतलब ही नहीं कहीं पे। क्लियर? ओके, तो होपफुली आपको ये लेक्चर इंटरेक्टिव लगा होगा। आप लोगों को अगर ये लेक्चर हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। बाकी चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करते रहिए, बाकी अपने फ्रेंड्स लोगों को भी बताइए ऑनलाइन गुरुजी के बारे में। क्लियर? Okay, thank you.